exercise 11.2 का question number 8 देखते हैं 8th question में दिया हुआ है Mohan wants to buy a trapezium shaped field its side along the river is parallel to and twice the side along the road if the area of this field is 10,500 meter square and the perpendicular distance between the two parallel sides is 100 meter find the length of the side along the river देखो question में जो बोल रहा है उसको हम लोग अपने easy language में समझने की कोशिश करते हैं एक Mohan नाम का कोई वेक्ती है वो एक जमीन खरीदना चाहता है अब जो जमीन वो खरीदना चाहता है वो जमीन है trapezium shape का और उस जमीन के एक side में नदी है river है और एक side में road है अब यहाँ पर जो जमीन है उसके बारे में detail ये दिया हुआ है कि जमीन के side में जो trapezium का side आ रहा है वो side opposite side के half है या फिर यह बोल सकता है कि river के side में जो उस जमीन का side है वो road के side का trapezium का double है यह चीज मैं आपको wide board में diagram के थ्रू explain करूँगा तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा यहां भी आप देख सकते हो नीचे में जो diagram बना हुआ है तो नीचे में आप देखो जो trapezium का side है वो बड़ा है और road के तरफ जो trapezium का side है वो छोटा है यानि कि वो जो जमीन है उसका area दे दिया है 10,500 meter square एक चीज और बताया है यह दोनों जो river का side है और जो road का side है वो दोनों आपस में parallel है तभी यह trapezium बनेगा ठीक है और इन दोनों parallel line के बीच में जो distance है वो 100 meter का है देखो perpendicular distance का मतलब क्या हो गया इस trapezium का height हो गया वो 100 meter का है तो हम लोगों को यह find out करना है कि इस trapezium के दोनों side का जो parallel sides है उनका length कितना होगा यानि कि road की तरफ जो trapezium का side है और नीचे river की तरफ जो trapezium का side है उन दोनों का length हम लोगो find out करना है ठीक है whiteboard में आपको diagram के तरू और अच्छे से explain करता हूँ तब आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा और हम लोग easily इसका answer find out करेंगे चलिए whiteboard की तरफ चलते हैं यह diagram आपके textbook में दिया हुआ है अब यहाँ पर हम लोगों समझते हैं क्या क्या चीज़ है यह जो आपको shape दिख रहा है ठीक है यह देखो यह उपर में road है यह है trapezium shape ठीक है आप देखो यह line और यह line parallel है और यह दोनों line parallel नहीं है तो trapezium में यह होता है सिर्फ दो opposite sides parallel होते बाकी दो opposite sides parallel नहीं होते है तो यह जो shape है यह एक जमीन है ठीक है और यहाँ पर नीची में है river अब आप देखो यह जो जमीन है road और river के बीच में है ठीक है question में हम लोग को बुला है कि यह line और यह line ठीक है यह road के side road की तरफ जो इस trapezium का side है मैं इसको trapezium वो रहा हूँ आ side है इन दोनों के बीच में एक relation है क्या relation है कि यह वाला side इस वाले side के half है या बोल सकते हैं यह वाला जो side है इस वाले side का double है यह question में बता दिया है इसका मतलब अगर यह 5 cm का होगा तो यह 10 cm का होगा अगर यह 10 cm का होगा तो यह 20 cm का होगा जैसा भी है इसके अलावा question में ह आप कुछ भी बोल सकते हैं, यह हम लोगों को question में दिया हुए 10,500 meter square, इस trapezium का area है, question में एक चीज और बोला है कि यह जो दो parallel line है, यह वाला line और यह वाला line, इन दोनों के बीज का perpendicular distance, यानि कि straight, यहां से यहां तक का distance 100 meter का है, तो देखो जब यह दोनों line आपस में parallel है, तो अगर यह यहां से यहां तक 100 meter है, तो यह वाला line segment यहां से यहां तक होगा, obviously 100 meter का ही होगा और इसको हम लोग क्या बोलते हैं कि किसी भी trapezium का height, question में एक चीज और मिल गया हमको height of trapezium, यह कितना दिया हुआ है, 100 meter, यह question में हम लोग को दे दिया है question में हम लोग को क्या find out करना है, question में बोला है कि इसका जो side है, यह वाला side और यह वाला side का length कितना होगा, यह हम लोग को find out करना है इन दोनों के बारे में सिर्फ एकी चीज बता है, कि यह वाला side जो है, इस side का double, ठीक है, तो हम लोग assume करते हैं, इसको x मान लेते हैं, ठीक है, अगर यह वाला side x होगा, तो यह वाला side कितना हो जाएगा, 2x, क्योंकि यह इसका double है, ठीक है, let the sides of trapezium या field कुछ भी लिख सक करते हो, b, x and 2x, ठीक है, एक side x होगया, दूसरा side 2x होगया, अब हम लोग इसका कैसे value find out करते हैं, देखो, सबसे पहले हम लोग को area of trapezium का formula पता है, area of trapezium, यह जो field है, trapezium shape कहिए, आप trapezium लिख लो या field लिख लो, कोई परखने पड़ता, दोनों का मतलब same है यापर, ठ दिया है, हम लोग को 10,500, इसका formula होता है, half into d, sorry, half into a plus b into h, अब यह a plus b क्या होता है, side से इसका, यह वाला side और यह वाला side, इसको a मान लो, इसको b मान लो, ठीक है, तो a और b के जगा, यहाँ पर हमारे पास क्या है, x और 2x, value put करते है, area of trapezium हमारे पास है, 10,500, 10,500 is equals to, 1 by 2 into, यहाँ पर a के जगा में x है, plus b के जगा में 2x है, bracket close into, height, height यह 100 मीटर का है, यह वाला 100, ठीक है, अब देखो यहाँ पर response कैंसल करते हैं, 10,500 is equals to, यह 2, 1 जा 2, यह हो गया, 2, 5 जा 10, 2, 0 जा 0, multiplication division आप अपने हिसाब सी कर सकते हो, कैसे भी, ठीक है, अब यह x plus x हो गया, 3x bracket के बाहर है, into 50, ठीक है, अब यह 50 जो है, इसको हम लोग left side ला सकते है, ठीक है, यहाँ पर multiply हो रहा है, यहाँ कि divide हो जाएगा, तो 10,500 divided by 50 is equals to 3x, ठीक है, यह 0, 0 cancel हो गया, दोनो 5 के table से divisible है, 5 1 जा 5 हो गया, यहाँ हो गया, 5 2s are 10, 5 1s are 5, 5 0s are 0, यहाँ आ गया, 210 is equals to 3x, ठीक, अब यह 3 जो है, x के साथ multiply हो रहा है, अगर इसको इस side shift करेंगे, तो आके divide हो जाएगा, तो 210 divided by 3 is equals to x, divide करते हैं, 3 1s are 3, यह हो गया, 3 7s are 21, 3 0s are 0, तो x का value आ गया, 70, 70 is equals to x, या x equals to 70, कुछ भी लिख सकते हैं, x हमने क्या आजियों क्या है, sides of trapezium, यानि कि यह वा तो जो दूसरा side है, वो कितना होगा, इसका just double हो जाएगा, तो हमनों लिखेंगे, length of other side, एक side x है, और दूसरा side क्या है, 2x है, 2x यह हो जाएगा, 2 into 70, यानि कि 140 meter, यह भी meter में आ गया, तो यह वाला side 70 meter का हो गया, और यह वाला जो side है, 140 meter का, क्योंकि यह side इससे just double है, ठीक है, तो यह होगा exercise 11 point होगा,